सब्सक्राइब करें मैं चैनल को अब लाकन को भी दबा देजे था कि हमाने ने वीडियो को अब बिल्कुमी में सना करें तो बिना किसी देरी के चलते इस वीडियो को शुरू करते हैं है चैनल करें अब बुरी एक चाहिए है यहां पर जेकर ने के अपनी अने को शुरू हो गया है है अगर यहांपर को शुरू हुर नहीं है तो लीलियन और मुझे भूह कर रहना पड़ेगा लेकिन कुछ भी हो जाए बढ़े है बन्रस अपने मंन पर जाता है तो इसे देखते बंदे एक बंदे तरी करता करता है लेकिन वह बंद उससे फॉक जाता है और वह बार चूक जाता है और बाति ज्यादा गुश्टा आगया होता है जिससे कि मुझे पैसे मिलेंगे और मैं खाना खा सकूंगा तब ही आचानक उस बंदे को कुछ महसुत होता है और वो घुटने के बाल बैट जाता है वो अपने मन में कहता है ठिकार है ये मुझे क्या हो रहा है क्या मैं बिमार हो गया हूँ पहले मेरी ये बिमारी आधी रात को होती थी लेकिन अब ये बिमारी पहले ही आगी आखिर ऐसा क्या हो रहा है तब ही अचनक वो बंदा नीचे गिर रहा होता है और वो अपने मन में कहता है उस दिन उन भीडियों से बचने के बाद अक्सर मेरी ये सिचुईशन हो जाती है मेरे विलेज के सभी लोगों ने कहता है कि ये नॉर्मल सिर्दत है लेकिन मुझे पता है कि ये क्या है ये बहुत ये अजीब सा कुछ है ऐसा हैसा ये दर्द नहीं है बलकि ये कुछ अलगतर का चीज है और वो बंदा नीचे गिरी रहा होता है कि तभी वो चारव तरफ देखते वे अपने में कहता है रुको ये तो मेरे पास से बहुत ज़्यादा अलग है इस बार मुझे होशा गिया है ये सब देख्यों वो बंदा काफी ज़्यादा एरन होता है कि तभी उसके सामने एक रोशनी से चमकती है और वो देखता है कि वो अचानक किसी दूसरे जगा में आ गया है और उसके सामने बहुत सारे महल होते है तो ये देखते वे वे वो बंदा कहता है क्या वह मेल है और वह बन्दा उसके सामने एक बड़े से गेट को खोलता है वो चानल तरफ देखतेवे कहता है आखिर, आखिर या जगा कौन सा है अभी हम उसके सामने एक टेबल देखते हैं जसे पर कुछ रखा हुआ होता है तो यह देखते हुए वो बंदा कहता है आकर वो क्या है उस टीविल पर क्या रखा है So guys यह जो बंदा में दिखाय जाता है यही इस सीरीज का में करेक्टर होता है जिसका नाम रेन चियासू है तभी हम देखे हैं कि रहन की सिर में अचानक से फिर से फिर होने लगता है हम वह देखे हैं हमें उसी च्वर को पार तो को छल्दी उड़ गया अजिर तो बहुत जिस्यादा भारश हो रही है मुझे जल्दी यहां से निकलना पड़ेगा तबी वो दूसरा बंदा उसके पीचे से अधिया निकल के बाहर आता है और उससे कहता है तुमारा यह शिकार यह मुझे दे दो नहीं तो मैं तुम्हें माट डालूँगा तबी रैन बहुत ही तीजी से अपने पैन को उसके मुँपे मार देता है जिसके वज़से उसका दाठ टूट जाता है और रैन वहां से अपना शिकार लेते वे चले जाता है तो वो बंदा नीचे बैटे वे अपने आपसे कहता है आखिर मुझे शमाज क्यों नहीं आता कि हर बार मैं है शिकार क्यों बनता हूँ हम रैन को देखते हैं जो कि आगे चलना होता है तबी उसके सामने एक सिस्टेम नोटिफिकेशन होता है जहाँ पर कुष्ट होता है जिसमें रैन को बताया जाता है तुमने अभी वी चिस्टेम को पकड़ा है तुम उसे किसी को गिफ्ट कर दो तो यह देखते हुए रैन काफी जदा है रैन होता है तबी वो दूसरे बंदे को देखता है जो कि वहाँ पर पड़ावा होता है और रैन अचानक से उस बंदे के सामने चला जाता है तो यह देखते हुए वो बंदा काफी जदा खबरा जाता है रैन उसे कहता है क्या तु हमें उसी टेबिल को दिखा जाता है जहां पर कुछ रखा हुआ होता है तब यह देखते हुए रहना प्रेमन में कहता है क्या इसके लुप्लिकेशन स्क्रोल क्या इससे हम दूसरे के स्कुल को कॉपी कर सकते हैं जैसे कि हंटिंग सर्वाइवल या फिर और कुछ तब दूसर नवस मजाक कर रहा था और यह कहते हुए रहन वाशे चले जाता है तो चल्याते वह रहा हूँ है और अखिरकर यह लोग कौन है यह दुनिया सच में डूपते जारी है यह तो बहुती नीचे होते हुए अब मेरा क्या होगा दूसी तरफ हम रहन को देखते हैं जो के काफी जदा खराब होती है रहना करी बढ़ी रहा होता है कि तभी उसी कुछ बंदे देखते हैं जिन में से एक बंदा दूसरे बंदे को कहता है देखो इसके पास यह तो शिकार करके लाजा आए उन्हें ऐसा फूस फूस आता हुए देख रहन काफी जदा सतर को हो जाता है और अपने दलवार को अपने हाथ में ले लेता है तभी वो बंदे रहन की तरफ आगे बढ़ते हैं और उसे मान नहीं वाला होते के तभी दूसरा बंदा उस बंदे को रुख लेता है और उससे कहता है इसके बारे में भूल जाओ तुम इससे लड़ना नी चाहिए उसे brain disease है तुम्हें थ्री सेटिस और सिक्स टैल्स दूंगा मतलब कि तुम्हें साथ सो रुपे का सबस मिलेंगे तु यह सुनते हुए रहन उससे कहता है क्या इतना कम तुम मुझे इतना कम नहीं दे सकते कम से कम तुम्हें मुझे 800 रुपे तो देना ही चाहिए इसकी के मत यह यह सुनते है तुम्हें मैं मुझे कहता है और ने इसके पहले बारा वाड लैर तुमने वह से पहले वाला वाठ्ट तुम्हें थाूब कराइए वो शॉपके पर कहता है मैंने पूछा थे कि आप इसे कितने में बेशना चाते हैं तो रहन उसे कहता है मैं तो इसे 1200 में बेशना चाता हूँ अगर तुमने ये नहीं दिया तो मैं यहां से जा रहा हूँ तो ये सुनते वे वो बंदा याने के शापके पर काफी ज़्यादा परिशान हो जाता है और वो शापके पर 1198 रुपे रहन को देते वे कहता है रहन बस इतना ही ये काफी ज़्यादा हो रहा है तो rhyn उसे कहता है अरे तु हमारे पस दो यॉवण और है जल्दी तु मुझे दे दो तबी rhyn एक जैकेट को देखता है और उसे कहता है तो बताओ यह जैकेट कितने का है तो वो शॉप के बाद कहता है यह तो काफी ज़दे महिंगा है ये 420 रुपे का है तुम इसे नहीं ले सकते और फिर रैन वासे अपने घर चले जाता है जहापी वो अपने भाई को देखता है जो कि रैन को देखते वे कहता है ब्रदर क्या आप आगए? तु रैन उसे देखते वे कहता है अरे ठीक है वैसे तुम मझे बताओ कि तुम्हारा काम कैसा चल रहा है तुम्हारा ये हूंबक बताओ ये पूरा हुआ कि नहीं तुम ये सुनते वे उसका भाई उससे कहता है ये काफी अच्छा है लेकिन मुझे आपके साथ हंटिंग कहले जाना चाहिए था मुझे इसमें काफी ज़्यादा मुझा था और रहन के भाई का नाम यान लुयान होता है वो रहन से कहता है मैं आपके साथ कब हंटिंग कर सकता हूँ तो ये सुनते वे रहन से कहता है हंटिंग करने से इंसन कभी हम मर सकता है तो इसके लिए ये ठीक नहीं है तो मैं अभी पढ़ाई करनी होगी तो मैं स्कुल जाना होगा पढ़ना होगा ये हंटिंग ज़्यादा बेहता नहीं है इसमें बहुत ही ज़्यादा मैहत का काम करना पड़ता है सबसे ज़्यादा जरूरी है नॉलेज और अगर नॉलेज तुम में होगी तो तुम काफी अच्छा कर सकते हो तुम यहाद से शेयर की और जा सकते हो तो तुम्हें अच्छे से पढ़ना होगा और रैन अपने मन में कहता है ये अफसोस की बात है कि मैंसे टूशन नहीं लगा सकता क्योंकि टूशन काफी ज़्यदा महंगा होता है और इसे मैं पता चलता है कि रैन का परिवार काफी ज़्यदा गरीब होता है फिर रैन कुछ खाना बनाके अपने भाई को खाने के लिए देता है तो उसका भाई या निकी यान उससे कहता है नहीं ब्रदर मैं इसे भोग नहीं है आप इसे खा जीए आपको चोट लगी है तो आपको इसे खाना चीए तो यह सुनते वे रहन उससे कहता है ने ने मुझे भोग नहीं है मैं तो बस सूप पीता हूँ तुम इसे खा लो तो यहान उससे कहता है ने ने मैं ने तुम्हारी चोट काफ़ी जदा है मैंने सुना दैके दो दिन पहले किसी को चोट लगने से मौत हो गई थी और ये कहते हुए यान रो रहा हुता है तो रहन उससे कहता है क्या तुम्हार कर रहे हो क्या तुम जानते हो किस दुनिया में मर्द रहोते नहीं है यह एच्छे से रहना होगा तो इसलिए तुम्हें खाना बढ़ेगा तो यह सुनते हुए यान खाने लगता है और यह कहते हुए रहन एक जगह जाके सो जाता है और अपने वन में कहता है वेसे आज मैंने जो महल देखा उसका क्या हुआ वो तो काफी सुन्दर था यह कुछ आवा जाती है तो थेने लगता है उसे जगह में पहुच गा है जा पहले पहुच जा था और फिर से उसे गेट को खोलता है और फिर से अंदर कहता है और वो अपने वन में कहता है यह तो वह कुछ जिसे मैंने आज complete किया है और फिर वो उस टाइप रेटर को देखता है जिसे देखके वो काफी ज्याधा है रहन होता है सेंज जह जए होता है हम रहन के करको देखते जहां पे एक लड़की आ लिए होती है और वो उसके गर में गुज आती है तबी उसके सामने यान अपने ख लिए जिसे बाइब लेकिन फिर वी तुम इसके लिए इतना चिंतित क्यों हो तो ली उसे चिलाते हुए कहती है अरे तुम क्या सोच रहे हो मैं तुम बस तुम्हें भाई मानती हूं और इसे बहुत जाओ अब मैं यहां से जा रही हूं और अगर चब तुम्हारा भाई उ कहता है अरे भाई वह अच्छी नहीं है मैंने उसे देखा था वह नशा कर रहे थी वह एक नमर की नशेडी है वह तुम्हारे पास इसलिए आती है क्योंकि तुम हंटिंग करने में काफी ज़्या अच्छे हो तो रहन उसे कहता है तो फिर तुम मुझे बताओ कि अच्छा भी हो सकता है तो यह सुनते वए यान उसे कहता है तुम्हारा मतलब क्या है तो यहीदे से कहता मुझे अभीवी पता नहीं है सो तुम्हारा निशा ना एक्तम सही लगेगा रेन अपने मन में में कहता है उसका हुनर, उसका लग है और फिर सिर प्रेजेंट में आता है जहापे यान और रेन दोने ही आस्मान से टूपते हूए टारे को देखते हैं फिर अगले दिन कसी दिखाया जाता है जहाप Bennett हम इसकूल कसी देखते हैं तोहां पे यान पढ़ने के लिए जाता है, ज्वाँ पर इसके टीचर उन लोगों को पढ़ा रहे होते हैं, तब ही वहाँ से, पनेवाई यान को देख रहा होता है, टीचर सभी लोगों से कह रहे होते हैं। जुख जाता है उस समय बाद वो टीचर सूप खान लगता है कि तबी उस टीचर के सामने रैन सिगरेट लाते हैं उन से कहता है मास्टर मैं आपको धन्यवाद देने के लिए ये लाया हूँ आपकी बज़़ा से मुझे अपने भाई को डूशन देने के कोई भी ज़रूरत न लगते हैं और उससे कहते हैं इस परिशान दुनिया में ऐसे कोई भी नहीं है जो कि पढ़ना चाहता है आप इससे इतना पसंद क्यों करते हो तो रैन कहता है क्योंकि चाला चुक्छने में कोई बुरा नहीं है और इसकी वज़़़े से आसानी से बहुत कुछ हो जकता है रैन वो टीचर से कहता है कि आपने बहुत कहा था कि तबहे होने से पहले इंसानों के पास बहुत सारे टेक्नोलोजी थी तू वह सब क्यों चले गए और आके के एपिसूड में मैं पता चलेगा कि इस दुनिया में क्या हुआ था और कैसे इनकी दुनिया बरबाद होगी है अगर आपको इससरी अच्छी लग रही है तो मैं से आगे कंटीनू करूंगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना एंड मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई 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 चैहिंद बदी मतरम और एक बाते से शेयर करना सब्सक्राइब करना मत भू आपने कहा था कि इस दुनिया में तब होने से पहले इंसानों के पास काफी ज्यादा टेक्नोलोजी थी लेकिन वो सब कहां चले गए तो यह सुनते वे टीचर उनसे कहते हैं ब्रोकें जर्नेशन इसके बारे में बहुत ही ज्यादा लंबी कानी है क्या आप इससे सुनना च नहीं से कहता है हाँ में जलना चाहता हूं तो टीचर उनसे कहते है यह सिरफ इतना हैं कि हम लोग कुछ लोगों के हाथों में हैं और यह कहते हूए वby ठीचर उस्सुर्था की तरफ देख रहे होते है तो यह देखते हुए रहन कहता है ।ो यह रुका question कहता होगा अगे ह बाहर और भी ज्यादा खत्रा है तुम अगर बाहर जाओगे तो तुम मारे जाओगे यह बस इता तो इस मामले का तुम पीछा मत करना तो अब चलो किलास का समय हो गया है मुझे भी बच्चों को पढ़ाना है तुम्हें जाता हूं और यह कहते हुए टीचर वहां से जाने ल जादा दूर है अधी के लिए तुम्हारे मॉम डेट तुम्हारी रक्षा कर रहे हैं लेकिन जब तुम बढ़े हो जाओगे तो यह सिखना की खुद की शुरक्षा कैसे करें और वो टीचर रहन से कहते हैं आप आप वहां है आप हैं पताई कि हंटिंग कैसे करते हैं और इ क्यों नहीं होई है यह तो पूरा हो जाना चाहिए था मेरे तो इन लोगों को काफी अच्छा ग्यान दिया है इसमें क्या प्रॉलम है और तभी रहन उस टीचर से कहते हैं तुम बहुत यह अच्छे आंसर देते हो तो इसलिए मैं तुम्हें अपने क्लस में रखना चाहू तभी इसके सामने एक नोटिफिकेशन ओपन होता है जहाए पर उसे बताया जाता है क्विश्ट कम्पिलीट इट अवाड़ेट 1.0 स्ट्रेंट जहां पर रहन की स्ट्रेंथ 1.0 बढ़ जाती है तो यह देखते हुए रहन अपने मन में कहता है क्या मैं सच में स्ट्रेंथ गेन कर सकता हूँ यह तो काफी बढ़िया है इससे मैं काफी ज़्यदा ताकादबर हो सकता हूँ मेरी स्टेंट पहले 2.15 सी लेकिन अगर इसमें 1.0 जोड दिया जाए तो मैं एक अडल्ट जैसा पाउरफुल बन गया हूँ यह तो काफी बढ़िया है तिभी उन लोकों की छुटी हो जाती है जहां पे यहां रहन के पीछ आते वे कहता है परदर आप क्या सूच रहे हैं रहन उससे कहता है लेकिन बच्चों को पढ़ाना उतने बुरी बात नहीं है तो काफी अच्छा है लेकिन जब मैं टीचर बना तो मैं अपना पोजिशन तुम्हें सभद और फिर वो दोनों घर जा रहे होते हैं के तेभी वो दोनों काफी सरें Militry के लोगों को देखते हैंcam कि उस्विलज की तरफ जा रहे होते हैं रेन नहीं देखते हुए mixरी तॉपने आके जा रहा हुटा है कि तभी पन ^^ वह देखते हुए लको की ओसे वांग वुगोई यानि कि परफ लांग भी किरीत पसे क category यह कुछ भी नहीं है। मैं से कह रहा था कि यह कोई बड़ी बात नहीं है यह वह है जाहां पर रहता है। मैं आप लोगों को यहां पर उस्से मिलने के लिए हूं तो यह सुनते वे तो हैं काफे कशना है रहन हो तो यह सुनते हैं लोगों को मेरे बार में बता दिया है आखरिंट यह क्रू зад मढ़र आचाथा है तेक्रत O मैं बच्छ दोनों ठीक है इसका मदलब क्या था इसे कहना चाहिता माँ और बच्छ ठीक है लेकिन तो पिता और बच्छ पगवास है और यह कहते है ज़ूट पहले शी जानते थे तो फिर तूम हम से जूट क्यों बोल ले थे तो वांफु कोई सब्सक्राइब अरे-अरे मुझे समझाने दो, हाला कि ये रेंट जियासू, इसको दिमाग की बिमारी है, लेकिन ऐसे बिल्पल भी नहीं है, ये पागल नहीं है, और वांफु गोई, रेंट से कहता है, रेंट तुमने तो मुझे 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 घाट उतर दिया है, और वो सभी काफीज़दा है, वो अपने उन में कहता है, क्या, रेंट अपने उन में कहता है, तू ये सब ही, फाइराम स्किल है, और मैं सभी स्किल को कॉपीगर चाहूं, और उसके सामने बहुत सारे गंस दिखाए देते हैं, तब इसके सामने नोटिफिकेशन उपन होता है, जहाँ उसे बताया जाता है, लानिंग सक्सेस, तुम अब सब को सीख चुके हो, ये सब देखते हुए, रेंट काफीज़दा है, और अपने उन में कहता है, क्या, ये डुप्लिकेट स्किल, क्या में ये कुछ बेसिक सा नहीं सीख सकता है, ये तो काफीज़दा अजीब है, मैं द अब हम देखते कि रेंट फिर से परजेंट में आ चुका होता है, और वहाँ पे उसका भाई यान उसे बुला रहा होता है, ये यहाँ पर लिया आ जाती है, तो उसे देखते हुए रेंट काफीज़दा है रेंट होता है, और उसे कहता है, है तुम यहाँ पर क्यू हो, ये सुनते हुए यहां के पास धाया यहां कुछ नई है तो यहां तुम चुप रहो हो तुम अभी बढ़े नहीं हुए हो तुम ऐसे बात नहीं करनी चिए और रहा है जहांपे जाते हुए यान कुर्सी के नीचे दो आलो को देखता है और रेन से कहता है अरे बाई कुर्सी के नीचे दो आलो चिपए हुए है और उसे के साथ तीन गोलिया क्या आप क्या हाथ में चोट लगी थी क्या आप क्या हाथ में चोट लगी थी वो बिल्कुल आज की तारिक ही थी, मुझे शक्स को धूरना ही परेगा, तो यहानों से कहता है, शायद यह ली निकिया होगा, सी इंचे होता है, हम लीक को देखते है, जिसको एक आदमी सिगर्ट देते हुए कहता है, मैं तुम्हारे ले आया हूँ, तो ली कहती है, नहीं न से रहन आजाता है, तो इसके सामने एक कुछ्ट ओपन होता है, चाहप पिल से बताया जाता है, तो मैं किसी की मदद करनी है, तो यह देखते हुए रहन अपने वड़स हो, अगर यह कुछ्ट ना भी हो, तो मुझे विवी उसकी मदद करना ही पड़ेगा, और यह कहते है, एक छोटा सा बच्चा मुझे क्या मारेगा, कैये मुझे चाको से ड़नाना चाता है, यह कहते हुए वह आदमी अपना बड़ा सा तलबार निकालता है, तभी रेन बहुत ही तीजी से जाके अपने चाको से उसके तलबार को तोड़ देता है, यह देखते हुए वह बंदा बादवर कैसे हैं, अगर आपको यह अपिसोड अच्छा लगे हैं, लाइक करने, श्यर्ट करने, सब्सक्राइब करने मत दुना, एंड कमन शाक्ष में यह बता देना कि आपको यह से डिस कैसी लग रही है, अगर अच्छी नहीं लग लग ली तो बाता देना, अगर अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज सपोर्ट जरू करना मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए बाई बाई सब्सक्राइब करें में चैनल को और बेला करें को भी दबा दीजिए ताके हमाने ने वीडियो को बिलकुम में सना करें सब्सक्राइब करें तो यह बाई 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 चैनल को चैनल को चाको मार के उसे मार दिया था यह आदमे काफी ज़्यादा बुरा है तो यह सुनते वे रैन को काफी ज़्यादा गुस्ता हो जाता है और वो अपने टूटे वे गंजल को अपने हाथ में लेते हुए उसका हाथ पगड़ता है तब इसके सामने कुष्ट ओपन होता है जया पिसे पताया जाता है अपने दुश्मन को छोड़ दो यह देखते हुए काफी से तक गुस्ता हो जाता है और उस आदमी को बुरी तरीक से घाल कर देता है जिसके वेसे वादमे दर्द केमारे चिला रहा होता है रहन उसे कहता है अब तुमारे बास पर सिर्फ तीन मेटी है अगर तुम टाइम लेते और बेसिक स्कल डिप्लिकेशन स्क्रोल मिला है तो यह देखते हुए रहन अपने में कहता है पहली बार यह कुष्ट लेंग को बचाने से जुड़ी हुई है जिसे मैं नहीं पूरा किया है लेकिन मुझे सबज़ भी नहीं आता कि यह सिस्टेम कैसे लेता है मुझे कुछ स जटिया है तो उनसान पर कैसे जाके बच सकता है तो रहन की बाते सुनते हुए यहां को रहत मिलती है तभी रही से कहती है क्या तुम क्या बोल रहे हो मैं तुम एक छोटा भाई मानती हुँ तो यह सुनते हुए रहन का वो काफी ज़ये हाजीब हुता है और उससे हसते हुए कहता है यह तो काफी अजीब बात है और रहन अपनी भाई यान को पंगड़ते हुए उससे कहता है जिस Si'd assessing is ए लिए रहा हुए हुआ चौह इकार जांगा ये सबी नियूदा को सुख सकते हो ये थे किया हुआ हमें जीग क BBQRight चैंजी चैए 5-1 बुराहित है हमें पहुआ थे पुरा कहए依ा वाल बेंधा इनुधा है बड़े अफ्सूस की बात है लेकिन मैं ये कर सकता हूं मैं शहर के सभी लोगों को उनसे मेरे लिए थेंक्यू बोलवा सकता हूं ये तो काफी बड़ी आ सकता है और यान फृश्व अपनी उसी जगा में आ चाता है और अपने भाई यान है की यान से कहता है ब्रदर यन चलदी से मुझे थेंक्यू का हो चल्दी जल्दी पूर जल्से कहता है ब्रदर तुम जटा रहे हो तुम एसे क्यों कर रहे हो रहे हो रहा चिलाते हो इसके था है इससे मैं मेरे खłumूर लगने के लिए यह किए इंहें था on ठाँ सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह आ नहीं ठाँ और मुझे thank you बोलो फिर से खो यान फिर से thanks कहता है लेकिन रेन कर notification फिर से नहीं आता और वो काफ ज़्यदा परिशान हो जाता है वो रात बर ऐसे ही यान से thank you भूलवाता है और वो दूने रात बर सोती नहीं है और फिर two thousand years later जुखा हो जाती है जहां पर यहां रेन्ज से कहता है यहां भूट आपका कॉँछ से स्किल है यह तो मुझे काफ ज़्यदा परिशान करता है यहां अपने मन में कहता है पूरी आधिरात बिताने के बाद मुझे सर्फ एक ही इमान दारी वाली थैंक्यू मिली है लगता है मुझे इमादनार इसे काम लेना पड़ेगा और यान फिर से अपनी उसी जगा में पहुँच जाता है जहापे वो टाइप रैटर रखा होता है वहाँ पर जाते हुए अपने आप से कहता है चोलो देखते हैं यहाँ पर क्या बदला जा सकता है तब है उसके सामने एक बॉक्स उपन होता है जहाँ पर उसे रिवार्ट कलेक्ट करने होते है यह देखते हुए वो काफ़ी जदा रैन होता है और अपने अमन में कहता है आखिर यह चीज क्या है मुझे इस चीज का क्या करना है और यह कहते हुए रहन उसके पाच आता है और वो उस कोईन को उसके अंदर डाल देता है जिसके विसे उसे एक मेडिसिन का डिपा मिलता है जो देखते हुए वो काफी जदा रहन होता है और अपने अमने कहता है क्या ये एक मेडिसिन है आगर मैंसे क्या करूंगा क्या ये च को निकालके अपने घाह पर लगाने लगता है और वो मैडिसिन को घाह में लगाती हो अपने उन मैं कहता है लानत है मैं तो बिल्कुल लापरवा हूं क्या यह अगर जहर हो गया तो थोeline का झाल हो गांगा मैं मर गया तो और लेखे hours जाहा ह değer to और उन्दोने की आखे सूजी हुई होती है रैन ऐसे वे कहता है अरे रै ये बस कुछ नहीं है हम बस ठीक से सोजी हुई है इसलिए ऐसा हो गिया है वो टीचर रैन से कहते है क्या तुमने सोच है कि आस तुम बच्चों को क्या पढ़ा होगे एक बच्चा को काफि बुरी बुरी जाली दे रहा होता है और ये याप को बताने से नहीं होता है तो ये देखने लिए उन क्लास के बच्चे एब चोड़ दीजिए आप हमें कितना बढ़ाएंगे तो आप जाके उन बच्चों के शुट्टी हो जाती है रेहन अपने भाई यान के साथ घर जा रहा होता है जहां पर एक आदमी को देखता है और अपने में कहता है लियू है और वो क्यान लोगों को गाइट करने के लिए जा रहा है तो काफी यह हमें ठोजीब है तब यूँ आफ़ां पर वांट वोगया आ जाता है और रहन से कहता है आप इस तरह के क्काम कर सकते थे लेकिन आपने यह नहीं किया था मैंसी काम के पास आया ता लेकिन आपने थे थुकरा दिया यह तो आपकी गलती है एससे काम काफी अच्चा है त कि लोगों को भी ब्लॉक करता है इस दिवान ने केबल बाहर के- लोगों निकलों के रुखा बलकि अंदर से पहार आने वाले लोगों को भी रोग दिया इस दिवार के कुछ करना ही पढ़ेगा थिप सब्सक्राइब करें मैं चैनल को अब लागन को पर दबा दीजिए ताकि हम आने ने वीडियोस को बिल्कुमे में सना करें सो बिना किसी दरीक है चलते हैं इस वीडियो को शुरू करते हैं सब्सक्राइब को दिखा जाता है जो कि रैन से कह रहा होता है मैंने ये कहते हुए सुना है कि बैंड में वो लोग अपने ग्रूप में लाने के लिए किसी कैपेबल गाइड को ढून रहे है ताकि जरूरत परने पर कोई उनको रास्ता दिखा सके लेकिन आप इसका फ्यूचर में यूज़ कर सकते हैं आप तो काफी ज़्यादा कैपेबल है मुझे नहीं पता कि ये मौका दोबारा कब मिलेगा तो ये सुनते वे यान भी रैन से कहता है ब्रदर आप बैंड के लोगों से दो बारा बात क्यों नहीं करते हैं आप उस ओल लिव से तो काफी अच्छ है रैन आगे बरते हुए कहता है बखबाज बंद करो और अब चलो यहां से और ये कहते हुए रैन और यहन दोनों ही गर जाने लगते हैं यो दोनों लिव को देखते हैं जो कि किसी आदमी से बात कर लिये हुती है जो कि उस आदमी को कुछ बैसती हुए उससे कहती है मेरी कमाई की चोड़ी काफी ज़्यदा कीमती है कि आप मुझे कुछ और ज्यादा पैसे नहीं दे सकते है तो ये सुनते हुए वो आदमी से कहता है सच में क्या आप इसे बैसना चाते हैं आपको ये क्यू करना होगा तब यहाँ पर रहना जाता है और लिव को पैसे देते हुए कहता है तुम ये अपने सामान मैचने के कोई भी ज़रूत नहीं है तो इसलिए आप जिनता मत करिए जब तक मेरे पास खाने के लिए मांस है तो मैं ये शियूर करता हूँ कि आपके पीने के लिए सूप भी होगा तो ये सुनते हुए यान रहन से कहता है ब्रदर आप ले तो कुछ गलत कह दिया क्या हम सभी को मांस नहीं कहना चाहिए आप तो ये भेदबाव कर रहे हैं तो राइस से भी मैं आपको बता दू कि हमारे पास इसके अलावा कोई मांस भी नहीं है ताकि हम लोग मांस खा सके तो ये सुनते हुए रहन कहता है तो ठीके मुझे इससे दूसरे तरीके से रखने दो और रैन ली से कहता है जब तक मेरे पास पीनी के लिए शूप है तो आपके पास धोनी के लिए कटोरे होंगे मतलब रैन कुछ भी बोल रहा होता है तो ये सुनते हुए ली उससे कहते है अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो तुम्हें आपे किसली आए हो मैं एक डॉक्टर हूँ और मैं बिना किसे पैसे के कोई काम नहीं करता तब ही हो आपे बारीश शुरू जाती है और रैन और साथे साथ यान दो नहीं घर आ जाते है यान अपने भाई रैन से कहता है ब्रदर अगर तुम्हें एक डॉक्टर बन जाते हो तो तुम्हें बहुत ही ज़दा गिराटिटून मिल सकता है और ये काफी ज़दा आसान तरीका है लेकिन अफसोस की बात है कि आपके पास कोई भी मेडिकल स्किल नहीं है और अगली सुबच जाके रैन उस डॉक्टर के किलिनिक के सामने बैठ जाता है और अपने अवर्लिन में कहता है मुझे नहीं पता कि ये किलिनिक कप खुलता है लेकिन मुझे यहापे बेट करना होगा अपने अपनी में में कहता है और अगे हाथ बढ़ा भी होता है कि तबिवा अपने हमे में कहता है मैं तो यहाँ पर medical skill सेखने के लिए था लेकिन है deception skill आखर यह क्या है यह तो काफ़ ज़्याद अजीब है क्या अस बंदे ने medical skill नहीं से की है यह बंदा तो दुखेवाज है और यह कहते हुए रैन काफ़ ज़्यादा गुस्ता हो रहा होता है वो डॉक्टर उसे देखके काफ़ ज़्यादा परेशन होता है और अपने अनमें कहता है इसे देखके मुझे अभी यादराई किये वोई पागल लड़का है जो कि इस village में famous है आखर यह करना कह जाता है मैंने आखर इसके साथ क्या किया है जो यहाँ यहाँ पर आ गया है रहन उस डॉक्टर को देखके काफ़ ज़्यादा गुस्ता हो रहा होता है और अपने आपसे कहता है क्या उसके पास कोई भी medical skill नहीं है आखर यह कैसे हो सकता है यह डॉक्टर तो दो की बाज है और यह कहते वे रहन नंदे चला जाता है और डॉक्टर का बहुती जोर से पंच मारते है उसे कहता है तुम इतने सालों से बस ऐसा एक गोटाला करते आ रहे हो सिर्ट पैसो के लिए आखर तुम यह कैसे कर सकते हो तुम यह सुनते वे ह। तो डॉक्टर कहता है क्या मैं गोटा लग रहा हूँ तुम ये किस बार में बात कर रहे हो तो मुझे यार आप क्यों लगा रहे हो तु ये सुनते वे रहन अपने में में कहता है ऐसे लगता है कि मज़े फिर से सोचना पड़ाएगा कि मैं बिना किसी अपने में में कहता है में अपना एक किले नहीं कोड़ सकता हूँ ये कहते हुए रहन सीद्य अपने घर चला जाता है जो कि उसके कपड़े सिल ली होती है जो देखके है ली तुम यहाँ पर क्या कर रही हो और तुम यहाँ पर क्यों हो तो यह देखते हो ली इससे कहती है मैंने देखा कि तुम्हारे कपरे फट चुके थे इसलिए मैंने तुम्हारे कपरे सिलने का फैसला किया है तबी रेन, यान के हाट में देखता है कि वो खाना करा होता है और उसे कहता है, यान तुम्हारे हाट में क्या है? तो यान, रेन से कहता है, सिस्टर ली ने मुझे ये बना के दिया है, ये काफी ज़्यदा अच्छा है ली, रैन को खाना देते हुए से कहती है, ठीक है, तुम काफ़ी जल्दी से बड़े हो रहे हो, ये देखते हुए रैन अपने उनमें कहता है, हमें किसी ने भी नहीं बताया था कि हम बड़े हो रहे हैं, या फिर ऐसा कुछ, लेकिन, सिस्टर ली, ये तो काफ़ी ज़्यदा स्किल, ये तो काफ़ी ज़्यदा ग्रेट है, जब मेरा क्लिनिक का बिजनिस खुल जाता है, तो आप मेरी मदद क्यों नहीं करते हैं, ये हम दोने के लिए काफ़ी ज़्यदा अच्छा होगा, तो ये सुनते वे, ली उससे कहती है, आ के तो वाना मतलब क्या है, मैं बिल्क है, अगले दिन रेन जरी बूटिया कलेट करने के लिए घर से बाहर निकल जाता है, और वो बाहर जाती हुए अपने मन में कहता है, आज के दिन ये तो काफी अच्छा होने वाला है, क्योंकि मैं आज से क्लेनिक स्टार्ट करने वाला हूँ, मुझे सबसे पहले जरी अपने मन में कहता है, चुकि मेरे पास ये मैडिसन है, तो मुझे ये किसी से नहीं बताना चाहिए, मुझे ये सी एक रिडली शिपाना होगा, और वो इस बंदे से कहता है, ये कोई घास पूस नहीं है, ये तो एक जरी बूटी है, चुकि इंसानों का इलाज करने के लिए कुछ से में बात, ये उन अपने घर चला जाता है, और उस जरी बूटी को बनाने लगता है, तो ये देखתे हुए हो, कि सभी आदमी रेन के घर के बाहर खड़े होते हैं, और वो उससे देखते हुए, अपस में बात कर रहे होते है, रेन्ई ये सब देखते हुए, अपने काफी अच्छा है यह गाव को घ्ली से ठीक करता है मैंने यह मेडिसीन सबसे खुपा करें कि यह लेकिन यह मेडिसीन काफी ज्याद अच्छी है उसकी बात सुनते हुए वह आदमी आपस में बात करते हैं वहाँ से चले जाते हैं तो यह देखते हुए रहा होता है और वह पीसोर अच्छा लगे तो लाइक करने, शर्य करने, सब्सक्राइब करने, मत दूलना, मिलते हैं एक लिए वीडियो में तब तक लिए बाई बाई ये सुनते हैं, तो लोटने के बाद, आईरन हेट को बहुती है, वाइ ज्यादा शक हुआ, और ये ये जिर। जाना चाहता था कि उसका घाउट ठीक कैसे हो गया और तुमने उसके खाव में क्या लगाया था उसे ये काफी ज्यादा पसंद आया तो यह सुनते हुए रहन काफी ज्याद है और इसे कहता है क्या काली मेडिसीन अंदुरूनी चोटको भी ठीक कर सकती है तो यह सुनते तो मेंसे मुझे पर छोड़ो दो वैसे तो मजे बताओ किसका दाम क्या है रहन उससे कहता है मैं इसके 600 रुपे लूँगा वांग फुचन से उसके पैसे दे देता है और इससे थैंक्यू कहता है तो इसके वज़े से रहन को एक ग्रैटिटूड रिसीव हो जाता है वांग वो लग आपस मैं कहता है मैं तो बिल्कुल दिल नहीं सकता मुझे काफी ज़दा दर्द हो रहा है मैं अब और नहीं चल सकता और यह कहते हुए वो तीनों के लिनिक के तरफ जा रहे होते है यह सब देखते हुए रहन का उफी ज़दा खुश होता है तभी उसको एक हें देखते हुए रहन का फिज़दा प्रशन हा ज دाता है और इन तीनों के पाथ जलिए जाता है और उन तीनों को घ्र라고요 को बचा harmonious है और कि रहे हो तो sister Lee उन लोगों को देखते वे उन लोगों से कहता है क्या तुम लगों के लगाए में थे है तुँ ये देखते वे उन में से एक आद में कहता है नहीं फैक्टरी में एक बॉयलर जो की फट गया था जिसके वज़े हम लोग गायल हो गए है लेकिन हम लोगों में से कुछ लोगों के तो मौत भी हो गई है तो ये सुनते वे रहन अपने हमन में कहता है इन दिनों अगर आपको कोई चूट लगी तो आपको कोई लाज भी नहीं करेगा ये तो काफी ज़दा खतरनाक है वे आपके मरने का इंतजार करेंगे फिर आपका सारा सामान ले लेंगे और फिर रहन सिस्टर ली से कहता है चलो सिस्टर आप इनका इलाज करते हैं और फिर आप इनका घाओ को सिल देना और यह देखते हुए बाके दो बंदे काफी जादा डर रहे होते हैं जिसके घाव के लिए होती है वो काफी जाद जोरों से चिला रहा होता है और ली से कहता है अरे तुम इतने जोर से क्यों कर रहे हो आरा मिसे करो मुझे काफी जादा जर्द हो रहा है तो ये देखते हुए रहे रहे माफ़ करो ये हमारे नर्स का पहला दिन है काम करते करते हैं वो सीख जाएगी तो उसे ज़्यादा मत दाटो और रहे अपने मैडिसन को उनके घाव पर लगा रहा होता है और उन लोगों का ऐसा चिलाते हुए उन में से एक पेशन भागने लगता है तो ये देखते हुए रहे रहे इतना जड़े जाने के कोचिश क्यों कर रहे हो हमने तब ही शुरू किया है ये देखते हुए दूसरा पेशन में भागने लगता है तबी इसके पीछे रहना जाता है तो यह देखते हैं तो चलो फिर से वह पर चलते हैं और फिर रहनों से अपने कंदे पे लेकर वापस उसके क्लिनिक ले आता है उसके गाव को सिल देता है और उनकी सारे ट्रीटमेंट कर देता है जिसकी वज़से उसे एक सिस्टेम पर चलते हैं तो यह देखते हुए यहां पर बेड़ी आ जाएंगे यहां नहीं यहां नहीं आने वाले क्या तुम्हें लगता है कि वह लोग जोखिम लेंगे क्यों कि मैं यहां पर हूँ और वह उन लोगों को महार डालूंगा और वैसे भी उन्हें सबसे ज़्यादा आक इसलिए वह बेड़ी है फैक्ट्री के तरफ जाएंगे यहां उसे कहता है पिसली बार आप बेड़ी के जुन से कैसे बज़त है आपने यह बात पहले कभी नहीं बताई यह बात कहने जा रहा होता है कि तभी उन लोगों को आपा जाती है चल्दी करो ही कट्टा करो और उसी तरफ हम बहुत सारे मैं करनेरिस को देखते हैं जो के रैन के घर के सामने से जा रहे होते हैं उनके हाथों में बंदूक होती है तो यह देखते हुई यान रैन से कहता है ब्रदर क्या उनके पास जो चीज है वो बंदूक है रैन उसे डाटते हुए कहता है तुम इतने सुनते वए रहन अपने हमें कहता है स्किल मास्ट्रे स्कॉर्ट ये तो वास्तब में काफी झाधा यूसुल है मिरॡणे से भी गूंसे को पेलेग !D пока आ मैं पहें आज अगर आप पहता ही कामयाव had为 जाता हूँ तो मैं उन्हें तु रंत इस्त्माल करने तो ये जब वो बंदा देख लेता है और अपने उन में कहता है ये रहने तिन देर रात को कहां पर जा रहा है रहने आगे बढ़ते हो अपने उन में कहता है वो फैक्टर के पास फायराम्स है लेकिन फिर भी भी भीडियों ने उन लोगों पर हमला कर दिया शायद हुए समय पर अपने बंदुकों को निकालनी पाए इसलिए बेडियों बहुत तीस थे और उन पर हमला कर दिया होंगे शायद ऐसा ही होगा अगर ऐसा ही है तो बंदुके अभी कार खाने में होनी चाहिए और यह कहते वे वो फैक्टर के पास चला जाता है जाबयों बहुत सरे मेरिक यह मौका देखते हैं उस फैक्टर के अंदर चला जाता है अगर आपको यह एपिसूर अच्छा लगे तो लाइक करने शेयर करने सब्सक्राइब करने मत बूलना मिलते एक लिए वीडियो में तब देक लिए बाए लौसर जाता है और पूरे फैक्टर को एनलैस करता है वो देखते है कि वहाँ पे बहुत सारे लाशे होते है उन लाशों को देखते हुए रेन अपने उन में कहता है लाशों की situation देखते हुए ऐसे लगती कि उन्हें भेरियों ने माट डाला है भगवान का शुकर है कि मैंने उन्हें avoid किया नए तो में भी शायद मारा जाता तो ठीक है अभी मुझे अंदर जाना चाहिए और मुझे देखना चाहिए कि अंदर क्या क्या है और यह कहते हुए रेन उस फैक्टे के चट के उपर चर जाता है और चरती हुए अपने उन में कहता है तो ठीक है या तो वो emergency shelter होता है और या फिर वो weapon की जगा होता है तो शायद मुझे इनका पीछा करना चाहिए और Ren आगे चाते हुए देखता है कि वो लोग emergency shelter में जा रहे होते हैं तो ये देखते हुए Ren अपने उनमें कहता है तो ये emergency shelter में जा रहे थे वो देखता है कि वो दर्वाजा बंध है ये देखते हुए वो उस दर्वाजा को खोलने के कोशिश करता है लेकिन वो दर्वाजा नहीं कुलता है पि अंदर से एक बंदा उस दर्वाजा को खोल लेता है तो ये देखते हुए रेन अपने उन में कहता है क्या इस दर्वाजा को खोल दिया है और यह कहते हुए वह अंदर जले जाता है जहां पर बंदूग तान देता है उसे देखते हुए रहन अपने उन में कहता है वांग डॉंग यॉंग क्या यह इस फैक्टरी का मेनेजर नहीं है लगता है कि मुझे ट्रैप करना चाहता है तब रहन उसके नहीं लुता है और यह कहते हुए रहन यह तो कुछ ते簡र नहीं है तुम पेले अंदर और शौह यह भांग बनेजंने ऑश्रोtu क्या कुछा जाता है क्या तुम्हें लगता है कि में तुम्हें नहीं मानने वाला मैं तुम्हें अभी भी मार सकता हूँ और मैं अपने आर्मी का इंतार कर लूँगा वैसे भी वो लोग मुझे बचाने के लिए आ जाएंगे तो यह संते वे रहन उससे कहता है तो ठीक है तुम्हारे जैसे मर जी अब तुम मनने बाले हो और बहुत ही तेजी के साथ र तो यह संते वे रहन उससे कहता है तो ठीक है पहले मुझे बताओ और फिर मैं तुम्हें जाने दूँगा वो बंद अपने मन में कहता है यह बंदा अभी वी एक जवान इंसान है और मैं इसे तब तक वीजी रखूँगा जब तक हमारे नीजी आर्मी लोग नहीं आ जाते रहन उससे कहता है तो क्या तुम्हारा टाइम खरिदने की कुशिश कर रहे हो तुम्हारी फेपरे तुम्हारे टूटी पसलियों से पहले ही पंचर हो चुके है और अगर तुम वापस लॉट भी जाते हो तो तुम ज्यादा समय तक जिन्दा नहीं रह सकते है तो ठीक है मै तुम्हारे लिए यह काफी ज़्यादा आसन बना देता हूं और यह कहते हुए रहन उसके बंदुक को लेते हुए अपने मन में कहता है है रहने की बात है कि इसके पास अभी वी दो मैगजिन है तो ठीक है मैं इसका पिस्टॉल अपने साथ ले जाओंगा तो इसलिए लोगो आपस आई थे यहान उसके कहता है हाँ उनमें से कुछ लोग घैलों के वापस लोटे थे वह से भी लोग जंगली वीडियो के साथ साथियों के लाश्ट को भी आपस लाई थे और मेने सुने के बाकी के फैक्टरी सारे के सारे जल गई है तो यह सुनते वे रहन अप कौफी जीदे हैरा रहन होता है और अपने उनमें कहता है आखिर यह लोग यहान पर क्यू है बैले है पूछ टे प्लाश में हम और ओंलोग और निकला थे जोलगे में वाहा रहा ठीया को लेता है ताकि वह बाहर जा रहा था यह देखते वे रेंग का फीस जए आ है उन आर्मी के लीडर उन आर्मी वालों से कहते है जल्दी करो और इसकी टालाशी ले लो आ पर वांप फुचन आ जाता है और सभी लोगों से कहता है अले रुक जाओ बॉस्ट्व वह का स्टॉंग होल्ड ह करें तयार नहीं हूं यह सुनते वे वो आर्मी का लीडर अपने आनों कहता है क्या बॉस लूओ आखिर यह कौन है और वो लीडर वांग वज़े से कहता है बलहीं वो बॉस लूओ के पंखो के नीचे हो लेकिन फिर भी मैंसे जाना ही नहीं दे सकता यह बहुत ही सीरियस मामल लगते हैं यह देखते हूं अपने उनमें कहता है पिलीज उन्हें वो चीज ना मिल जाए तब यह उनमें से एक बंदा उस कड़ाई को उठाने वाला था कि तभी वो लीडर उनलोगों से कहता है तो ठीक है चौड़ो और इससे जाने दो हम लोग ऐसे चलते हैं और यह कहत है गया आपशया है तो यह सुनते वी रहने से ट्यूंक से कहता है और यह का रही करता है और वह तुम्हारी मैडिसन को काफी ज़्यादा लाइक करता है तो यह सुनते बिलेवर यह करते हो तो बहुत तुमारी सेफटी के बाहर भी कर सकते हैं तो क्या बॉस्ट लो से कह सकते कि हमें स्टॉंग होल्ड में भेजा जाए वाग फूचन से कहता है अगर तुम वोड़िया खटा करोगे तो इसंबब होता तो मैं कुझको आंधर जाने के लिए में भीक तर फिर्क होता है अगर आपको ये अपिसोड अच्छा लगे तो लाइक करने शेयर करें सब्सक्राइब करना मत भूलना मिल तेकले वीडियो में तब तक किलिए बाई बाई सब्सक्राइब करें हमाने चैनल को बेल आकन को भी दवा दीजिए हमारी ये बुखार ये काफी जान लेबा हो सकती है और वो अपने हमें कहता है शाहद उस तूटते डारे को देखते हुए यान ने मेरे लिए बिश मांगी थी और इसकी वज़े से इसके ये हालत हो गया है यान रेन से कहता है लेकिन अगर आपको कुछ हो गया तो क्या होगा और यान ली से माफी मांगता है और उसे कहता है सिच्टे ली मुझे खे दे कि पहले जो भी हुआ था मैं आपसे माफी चाहता हूँ तो यह सुनते वे लिए उसे कहती है अरे तुम माफ़े क्यों मांग रहे हो तुम दोनों काफ़ी ज़्यदा बोल्ड हो और तुम जोनों साथी साथ काफ़ी ज़्यदा अच्छे भी हो और भाग गया अब आप इस शहर के एक लौते डक्टर है यह तो आपके लिए काफ़ी ज़्यदा अच्छी बात है अब आप उस क्लिनिक को चला सकते हैं और सभी लोगों के देखपाल कर सकते हैं तो आप से यह क्लिनिक तुमार हुआ है और मेरे पास यहान के लिए एक छोट कोई भी अषर होगा तुँ यह सुनते हुए warm-assah को ओ से कहता है औरionen, यह मत को मैंने तुम यह तो और बॉख ओक्वा से मत करो और वो दून ऐसे यही मना कर रहे होते हैं है फिर warm-assah का has यो बदान बिजनिस की तरफ लूँगा यह सुनते वे वाइब कहता तो ठीक है डील पक्ती और यह कहते वे वहाऊ से पैसा दे रहेता है जिसकी वज़ए से रैन को एक और गयरिटीटूड़ मिलता है यह देखते वे रैंधक अन्फों यह तो काफी जादा है वह मुझे अपने दिल से शुकृत्बरिया क नोटिफिकेशन उपन आता जहापे उसे बताय जाता है कि उसे दश पैशन को ठीक करना है और वह भी जल्दी तो यह कंटिन्यू क्यों नहीं करता तो यह देखते हुए रहन अपने मन में कहता है तो ठीक है मुझे यह पूरा करना ही होगा तो इसके समने दो लोग आ जाते है अपने क्या खा कि यह प्रेगनेट है और यह कहते है रहन अपने मन में कहता है प्रेगनेट अब मैं इसके कैसे इलाज करूँगा यह तो काफी ज़्यदा कर्टिन काम लगता है और फिर रहन उस आदमें से कहता है कि आपको अपकी पतनी चाहिए या फिर आप बच्चा चा सकते हो वो तुम्हें समझा देंगे और यह कहते हुए रहन उन दोनों को जाने के लिए कहता है तो आदमी रहन से कहता है मुझे लगता है कि तुम पिसले डॉक्टर से काफी ज़्यदा हो इसली बार जब मैं बीमार था ता उससे डर ता कि मैं दबाई नहीं खरी दूँग और ऐसे रहन के 10 पेशन कमपलेट हो जाते हैं जहाँ पे उसे रिवॉट के तौर पर 1.0 स्ट्रेंथ मिलता है अब उसका नेक्स्ट मिशन 20 पेशन को ठीक करना है तो यह देखती है रहन अपने उनमें कहता है तो ठीक है मुझे अगले मिशन में 20 पेशन को ठीक करना है प्रदर आपने उन सभी मरीजों का पूरा इलाज क्यों किया तो एक डॉक्टर गई फर्जा होता कि उसके पेशिंट का पूरा इलाज करना और वैसे भी हमारे अलबा कोई भी हुआ उसका मदद नहीं करता तो इसलिए हमें उसकी मदद करनी चाहिए थी यहान उसके लेकिन ब और अब आगे बरो मैं फ्यूचर को देखना है ना के पास्ट को तभी महाँ पे एक और बंदा आ जाता है रहन से कहता है डॉक्टर क्या आप यहाँ पे हैं तो यह देखते वे रहन का फिजद है रहर होता है वो बंदा कहता है बखवास मत करो तुम यह कैसे डॉक्टर हो अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि इससे क्या हो रहा है मुझे आशा है कि तुम इससे डर होगे नहीं और यह कहते वे वो बंदा अपने मूझ से एक बबल को निकालता है जो कि देखके रहन काफी जदा है तब यह बबल बहुती तीज़े से चमकने लगता है और उसकी काफी जदा तेजोती है यह देखते हुए रहन अपने उन में कहता है इसकी फोर्स यह तो काफी जदा दाखतवर था मुझे बाता है कि यह कुछ ऐसा नहीं है जो कि नॉर्मन लोग कर सकते हैं यह काफी जदा हजीब है यह तो एक सूपर नैचुरल अबिलेटी है और यह क देता है डरोमत डरोमत यह ज्यादा कुछ बड़ी बात नहीं है तो मस एक बड़ी ऐसा टाइक यूज कर सकते हो जो कि काफी बढ़िया है तो यह सुनते हुए तो बंदा रहन को थैंक्यू कहता है और वापिस अपने गार चले जाता है जिसकी वोज़से रहन को एक और गय क्लिनिक में एंटर कर चीक होते हैं कि तभी उनके सामने रहन आ जाता है और उनसे कहता है तो तुम मुझे बताओ कि तुम लोग कहां से आए हो वो दोनों बंदे रोने लगते हैं और रहन से कहते हैं पिलीज है मैं छोड़ दो तभी क्लिनिक के गेट में वो सारे फौजी यह गेट खुलो यह गेट तुम खोलते क्यों नहीं हो यह देखके रहन काफी जदा है और अपने उनके कहता है कि इतने साइज लोग यहां पर क्यों आए हैं आखिर उनके क्यों होना चाहिए वो फौजी चिलाते हुए कहता है हमें यहां पर सर्च करने के लिए और दिया बाहर चुछ उनके का अधाए हमें लयुछ रहे देख आरे परश को मुझा राओ शुख़ुए को देखने के बाद सर्च करना जा रही नहीं नहीं पर दबेगा तबी उन सभी का लिढर उन सभी लोगों से कहता है, जल्दी करो, और इनका सर्च करने लगो, इसके घर की ताला छिलो, और ये कहते हुए, वो सभी user, क Everywhere के चले जाते हैं, जया पर उन लोगों, वो तीन बंदे मिलते हैं, और इन तिनों को देखते हुए, वो लीढर कहता है, मैंने तुम तीनो को यहाँ पे भेचा था तुम कच्र है यह भी नहीं कर पाए क्या तुम तीनो को वह गन मिला है और वैसे तुम मजे यह बता Dop कि तुम लोगे कुसों करने वादा है और यह कहते है वह रैन की तरफ देखता है सबस्क्राइब करना मद भूलना मिलते वीडियो में तब ते के लिए वाइबा है सबस्क्राइब करें में चैनल को और वैल आकटन को भी दभा दीजेए तके हमने ने वीडियोस को आप बिलकुमे मिशना करें सो बेना किसी देरा च्राइए चलता इस वीडियो को शुरू करते हैं सहापैसर की स्टार्टी में में रहasınaन को दिखा जाता है जो किang कॉंग। को देखते हैं अपने मिनमें कहता है तुको क्यास के नाम वांग कॉंग योंग है से कहता है तो चलो चलते हैं और वो रेन का कंदा पकरते हुए से कहता है मैं जो कह रहा था तो उसको तुम ध्यान से सुनो भले तुम एक स्ट्रॉंग होल्ड में पैदा हुए हो यह काफी अची बात है लेकिन तुम हमारे से चल सकते हो और एक सोलजर बन सकते हो क्योंकि यह बेवकूफों के साथ रहने से कई बहतर होगा और यह कहते हुए वो सभी लोगों वहां से चले जाते हैं तो यह देखते हुए रेन अपने हमन में कहता है मैं तो काफी ज़दा भाग गशाली था कि मैंने वो गंच चुपा दी ने तुम्हें पकड़ा जाता और यह बंदा मुझे मार डालता उन लोगे के पास सच में एक बड़ी सी बंदूख है यह तो काफी अच्छा है मुझे भी एक गंच चाहिए और फिर अगले दिन वो दोनों बिस्तर से उठते हैं चाहपे उठते हुए यान रेन से कहता है ब्रदर देखो वो सभी बेंड के लोग यहां अपने भाई से कहता है देखो इन सोलजर को यह लोग तो काफी ज़्यदा चक्मी है रहने उने देखते हैं लगबक एक सब्सक्राइब और सड़क पर एक मात्र खत्रा वह बेडियों काफी ज़्यदा खदनाक है क्या उनका सामना उनसे हुआ था तब इसी लड़की को तुमें देखर लोग तो यह कहता है क्या इस कहा है तो इस बिलच के बार नदी है मैंने तुमसे पहले है कर था अगर तुम चिंक मांटन जानका चाते हो तो तुम्हें रहन की मनत ले चाहिए थी लेकिन तुमने तुमने तुम उसे पर विश्वाशी ने किया हाला कि आप उसके बास गाइड कराने के लिए समय नहीं है क्योंकि हम लोग बॉस लू के अंडर काम कर रहे हैं लो से कहती है क्या बॉस लू क्या तुम उसे जानते हो वो कमीना जिसने फादर और अपने क्लिनिक के अंदर जाने लगता है तो यह देखते हुए वो वांग फोजंग उसके पीछे पीछे पीछ आते हुए उसे कहता है मैं इस बर बैंड को तुम उसे दूर भगाने के लिए तुमारी मदद की क्या तुम इस बर मुझे थैंक क्यों नहीं कहना चाते है यह स सुनते हुए वांग फोजंगों से कहता है नहीं नहीं मेरे पास इसका स्किल नहीं है और इसके अलबा अगर मैं वहाँ पर जाता हुए तो मेरे बेटे का क्या होगा तुम बहर में जाओ और वैसे मैं तुमारे पूरी फैमिली के लिए धन्यवाद देता हूँ तो यह सुन पह झा ता हूं जिसके वह देखे रेन को एक और गैरा फिधर हरण होता है उन लोगों कुसी ब 느낌 को हमावा जाती है और यह वह भूंदा होता है जिसके प्लाएँ सुपरनेच्वर Hoş रहा ह ऑब्ला हो तो ऐसे पह सोल्जर वह बन ऊंसे अपने साथ ले जा रहे है दूसी कर वह बंदा वोगों को जाने दो ये सब देखते हुए वांफोगों को गाले देते हो अपने मिन होगा मुझे ऐस लगता है वांफोगी सा क्याता है मैंने सुनना थे कि उसने उस रात को एक पावरफुल भी था लेकिन पताने किसी ने इसके खुला सा कर दिया तो यह सुनते वे रेन काफे ज़्यादा है और कहता है क्या यह लोग सूपर नैचुल एबिलिटी वाले लोगों का शीकार कर रहे हैं आगे यह लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं वांफुकुकु से कहता है तो कि उनके शक्तिया और भी ज्यादा बाहर आए वो लोग इनके जाच करने के लिए बहुती अजीव तरह के डिवाइस का यूस करेंगे रेन अगर यहां के पास ऐसे ताकत आ जाए तो तुम क्या करोगे अगर ऐसा हो भी चाता है तो तुम अपने आसपास के लोगों को जान होबेबपड़ेफ़ चाको को उठाते हे अपने गले में गौब देती है और वहों भी हमटे में मर जाती है है और यहाज बचोगे यही सिकलना चाता हो कि लोगों से कैसे लणनना है तो यह िसी आजिवे होई वो टीचर में पिर च्रिंश में प्ट्र को फेस करने polsk issues करताед और वो ऐसे भी, अगर तुम यह करना चाहते हैं, तो आगे बरो, और फिर रेन, क्लासरूम के तरफ देखता है, जहाँ पे वो देखता है, कि यान, अपने टेबिल में बैटा हुआ होता है, और उसके चालो तरफ, उसके दोस्त खड़े वे होते हैं, जहाँ पे वो देखते ह होता है, यह सब देखते हुए, रहन अपने में कहता है, मुझे लगा था कि कुछ बड़ा हो गया है, यह तो सिर्फ इन लोगों की जगड़े हैं, और ज्यादा कुछ नहीं है, तभी हम देखती कि वो लोग आपस में लड़ाई कर रहे होते हैं, यान, काफी ज़्यादा अब सम्सक्राइब यह तब हैं, यह मुंन अब तब बिन लोग आठकटा मेरे लगाया ह्, सम्सक्राइब सब्सक्राइब करें मैं चानल को अब लाइगन को भी दबा दीजिए था कि हम आने ने वीडियो का बिल्कुमे मिस ना करें सो बिना किसी तरी के चलते इस वीडियो को दिखा जाता है जो कि काफीजर स्टूडियन्स को पढ़ा रहा होता है और फिर कुछी समय बाद उन सभी स और लुटरिम पर जाना होगा तो यह सुनते विए रैं काफी जाता है रहन हो जाता है जल्दी करो तेयार हो जा रहो जाता है यह सब काहां जा रहे हो तो यह सुनते वे आपने उस दिन तो देखा ही था कि उन लोगों के साथ क्या हुआ था अगर मैं भी इसे मना कर देता तो शायद मुझे इस शहर में रहने में काफी ज़्या दिक्कत हो सकती है तो यह सुनते वे टीजर जांग उससे कहते हैं तो ठीक है जब तक आप यहां पे नहीं है तो यहा इसे को अच्छी तरके सरको और इस पैसो से सिग्रेट करें इतना मत भूलना क्योंकि वो सिग्रेट तुमको तीचा जांग को देना है और बाकी घर के लिए यूज करना और यह कहते हैं मुझे यहां को पैसा नहीं देना चाहिए अगर ली बहुत ही जादा लाल ची होगे तो क्या होगा मेरी भाई की सिज्वेशन काफी जदा खराब हो जाएगी लेकिन लिके बार में से सुचना भी ठीक नहीं है लेकिन यह मेरे सबसे अच्छा डिसीजन है तभी ली रहन से कहती है मैं समझती हो तुमारा मतलब क्या है मैं ऐसे तुमारे लिए रखूंगी तो चिंता मत करो और अभी शाय तुम जाओ और सेफली वापस आना रहन के घर के सामने वह सभी बैन आ जाते हैं तभी रहन को एक नोटिफिक्शन आता है जहाए उसे एक मिशन दिया जाता है जहाए उसे बताय जाता है जिंग माउंटेन के मिशन जन्नी को तुम्हें करना है ना तो ठीक है अब हमारे साथ आओ तभी रहन के सामने पागल बनने का ना टेक लोग कहती है यह आदमी यह तो कितना जादा पागल है तभी पीजी से वांग कोंग यंग लो से कहता है अरे हम पहले से मिल चुके है तो तुम्हें पता होना चीए इसे अद देखते हुए रैन अपने मन में कहता है वांग कोंग यह ऐसा लगता है कि मैं उन्हें बेवकुफ नहीं बना पाऊंगा यहां उस कमीने के साथ मुझे ना चाहकर भी जाना पड़ सकता है यह तो काफी बुरा हुआ मेरे लिए और यह कहते हुए रैन उन लोगों से कहता है मैं नहीं जा लोगों से कहता है मैं आपके साथ चलूँगा लेकिन मैं रही कुछ शर्त है मुझे 30,000 डॉलर चाहिए तो यह सुनते हुए रैन उसे कहता है तो फिर ठीक है तुम मुझे 10 बेक नमक 10 डिबा सिग्रेट और 100 किलो चावल मुझे इतना सब कुछ देना पड़ेगा तो यह सब्सक्राइब और अगर हम लोग एक साथ उस माउंटेन पर चलते हैं तो यह काफी ज़्यदा अजीब हो जाएगा यह मेरे मिशन में अपने टांग अड़ा सकता है रैन की बाते सुनते हुए वांग डूंगयों से कहता है यह तो काफी दिल्चस्प होने वाला है तभी ल यह सुनके काफी ज़्यदा कोछ होता है तो ठीक है लेकिन रुक जाओ हम अब से क्टीम होंगे लेकिन मुझे तुम लोगों का नाम नहीं पता तो भी सुनते बहुए लुँआ से कहती है वह अरु लोगों को इतना कुल जाने के जरूत नहीं है और पर पर यह तोसा बावा कुछी लड़की कहती है मैं यांग जाउजीन हूँ और तुमें कुछ जानने के जरुवत है तो यह सुनते हुए रहन से कहता है ने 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 अब और कुछ नहीं और कुछ समय बाद उसे भी वहां से जान लगते हैं तो उने देखते हुए यां काफी ज़्यादा गबरा रहा ह होता है तो उसे देखते हें लियस से कहती है बरे चीन्ता है मत करो वह उखान पर त्ईया जाएगा और यहां पर जल्दी आ जाती है और हमगे आज आगर वाहा थोधा ते रहन लहीं मुद्ध का भाट ला में और इसे जुख थे कैता है रहशे कार रही हो पहले उसे पाइला है और यह कहते हूँ प्ला धीं और यह समा यू यह ते यह हो पन तो जिनू क्या हम वापस ने जा सकते हैं हमें शायद कोई दूसरा गाड़ ले लेना चाहिए यह तो वहारा बकवास है तो उसी के साथ दूसरा बंदा भी होई कहता है तो यह सुनते वे लोग से कहती है वांग फुझे ने कहा कि वह अकेला ही है जो हमें उस माउंटें तक ल लुखूर चाहिक पड़के सकता है तो चलेर mail तो के जाने में और वांप लुखिशरू हो रहा होता है तुम्हारी में मत कहता है क्या आपकिसी बात कर रहे हो क्या तूटता यहीं पता हैольз पता है जंब यह थÄर चारी तो टूरता है तूटता है तू कि तूटता होगा रहन उसे कहता है तो फिर क्या तूटता है रहन से कहता है जब अंडा तूटता है तो समझ में आ जाता है क्या वो यांग मुझे देख रही थी तब कुछ लोगों कुछ फूट पेर्स मिलते हैं और वो लोग कहते हैं और यह सब देखके वो लोग काफी जदा हारन होते हैं अगर आपको यह अच्छा लगए तो लाइक करना सबस्क्राइब करना मत बूलना और साथी साथ में आपको एक पात बता दू हमारे चैनल में जैसे की सीद इसका कुछ से में होने लगता है और जब विवस कम हो जाते हैं और जब विवस कम हो जाते हैं तो हमें वीडियो बनाने का मन नहीं करता तो इसलिए पलीज हमें सपोर्ट दिखाते रहिए ताकि हमें वीडियो बनाने का कुछ मोटिवेशन है और जिससे हम लोग डेली दो या तीन वीडियो बना पाए तो इसलिए प्लीज सपोर्ट आपको लोग जरूर दिखाए और जल्दी से हमारा इस मन 15K फैमिली कम्पिलिट करा दीजे ताकि हमारा QN वीडियो जल्दी से आजाए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए बाए बाए हैं लेकिन ये जैनवर कौन होसकता है जिसके हैं नहीं बीड़ से दुपर्णान पर नहीं थे जब हम लोग पहले या पर थे फुट पुट पुर रहा हुता है तभी उससे दूसा रहा है तुम तुम यह सब क्या देख रहे हो रैन वो footprint देखते हुए अपने उनमें कहता है इस जंगले जानमर के पैरो के निशान को घरन के पैरो के निशान ने आसाने से मिला दिया है जिससे कि हमें पता नहीं लग पा रहा कि ये footprint किसका हो सकता है लगता है आगे जाके कुस्त वोट और मिलने बाला है और ये कहते है रेन से भी लोगे स account कहता है अर्ड जाब मेरे सामने से मुझे देखने दो कि ये क्या है और रहानों से देखते हुए कहता है ये तू बालो के पैरों के निशान है पिसली बार जब आप लोग यहां पे रुके थे तो आप लोगों का खाना यहां पे कुछ छोड़िया था जिसकी वज़से भालू यहां पे आये थे तो यह सुनते वे दूसरा बंदर से चलाते वे कहता है रैनुन लोगों की बाते नहीं सुनता और उनसे कहता है मैं खाना तालाश करने के लिए जा रहा हूँ तो यह सुनते वे दूसरा बंदर चलाते वे कहता है मैं तुम्हें याद दिला रहा हूँ कि पिसली बार जोग गाइड हमारे साथ आया था तो वो चैरा दोने के लिए आया था और वो नदी के आस पास ही आया था और जैसे उसने चैरा दोया तुरंत वो मर गया और यह कहते वे रैन वहाँ पे एक लकड़ी तोड़ लेता है और इससे बाला बना लेता है और अपने उन्हें मैं कहता है जिस चीज ने पिछली बार गाइट पर हमला किया था, शायद वो पानी के अंदर हो सकता है, तभी उसे एक दिमक का घुसला दिखता है, और ये देखते वे वो कहता है, एक दिमक का घुसला, शायद ये मेरे काम आ सकता है, और ये कहते वे रहन, उस दिमक के घुसले से एक द तो Ren यह देखके काफ़ ज़्यदा खुश होता है और वो मसली अपने पास लेते वे वो वापिस वही परी चले जाता है और अपने वनमें कहता है तो ठीक है मुझे यहां से जल्दी जाना पड़ेगा कुछ से में बाद वहां के सबी लोगों को कुछ खुझव आने लगती है तो यह देखते हुए उनमें से एक बंदा कहता है क्या आखिर यह कौन से खुझव है तब है उनमें से एक आदमी Ren की तरफ देखता है जो की मसली पका रहा होता है तो यह देखते हुए वह आदमे काफी ज़्यादा गुस्ता होता है और कहता है क्या उसके पास सिर्फ एक मसली है और वो उस मसली को पका रहा है रेन उस मसली को पका रहा होता है तब यह उसके सामने एक सिस्टम नोटिफिकेशन ओपन होता है और रेन को एक कुष्ट ही दिया जाता है जहां पर उसे बताया जाता है कि अपनी अच्छी चीजे दूसरों को शेयर करनी चीए यह देखते हुए रेन अपने माल में कहते हैं यह कौन सा बखवा सा कुष्ट है क्या मुझे यह भी पूरा करना पड़ेगा और रेन मसली क देखती है कहता है मैं तो खामाया चैनल लग से कहता है तुम लोग गया हूँ में तो अपनी खुशी यहाँ पर दिखाने आया था यह सब देखे वह बंदा काफी साथ कुस्सा होता है तबी रेन के समने इक notification अब पर अपन होता है जहाँ पर उसे मताया जाता है कि उसका quiz complete हो गया होता है रेन उस बंदे से कहता है तुम्हारे साथ शेरिंग करना ये तो impossible है लेकिन अगर तुम मुझे तीन बॉटल पाने का देते हो तो मैं तुम्हें ये मचली आदा दे सकता हूँ और फिर उन्दोरे के बाद पक्की हो जाती है दूसी तरफ रेन अपने मचली को पका रहा होता है कि तभी होँआ पे यांग वहँआ पे आती हुए रेन से कहती है तो मचली खा रहे हो रेन उसे देखके काफी जादा डर जाता है क्योंकि उसके हाथ में एक पिश्टल होता है रेन उसके वेपन का स्टैक्स देखता है जहाए पे उसका वेपन M9 होता है और उसका वेट 0.96 kg होता है यह से देखती हुए रेन उसे कहता है तो ठीक है मैं तुम्हें बस दो बाइट दूँगा बस दो बाइट यही तुम खा सकते हो और वो अपने उनमें कहता है यह लोग तो मुझे चैन से खाने में नहीं देते है क्या बात है यह लोग फिर से मुझे परिशन करने के लिए आ गए है तो यह सुनते वे यांग उसे कहती है बस दो बाइट यह तो हमारे लिए काफी नहीं होगा लिए आते हुए उसे कहती है दो बाइट नहीं तुम्हारा खाना मुफ्त में नहीं खाऊंगी तो इसलिए मैं तुम्हें यह चॉकलेट देती हूँ तो यह सुनते हुए रेन उस चॉकलेट को खाता है जो के काफी ज़दा अजीब होता है दूसरी तरफ यांग उस मजली में नमक चरकरी होती है तो उसे देखती हुए रेन अपने उनमें कहता है वह! क्या लड़की है? क्या यहाँ पे? सारी लड़की एतने सुन्दर है और यह कहते हुए रेन उसको देख रहा होता है सब निकार लो और सबसे आगी जाओ और हमें गाइट करो तो यह सुनते वे रहन उससे कहता है तो ठीक है लेकिन सभी को ने दी से दूर रहने के लिए कहना क्योंकि वहाँ पर खत्रा है वहाँ पर कुछ लोग अभी भी सोरे होते हैं यह देखते वे रहन काफी ज़या चिर जाता तभी वाँ पर एक बड़ा सा हीरण आजाता है और उनको पर हमला करता है वह हीरण एक कार को बड़ी बुड़ी तरह हबामे उड़ा देता है यह सब डेखते है सब पड़ी लोग से जाते हैं जयाता हएग ज़या हो इसे नाराज मत करो दूसीतर फ्रेंड पागलों की तरह हरकत कर रहा होता है और फिर वह सब्सक्राइब करते हैं लेकिन यहां पर शूटिंग नहीं कर रही होती है तो यह देखके रेंग का फिजदा है और अपने में कहता है इस ट्रेंज आखिर हमेशा इतनी बेपर्वा क्यों दिखती है तब यहां पर एक आदमी घैल हो जाता है उनमें से एक आदमी रेंज से कहता है रेंज जल्दी आओ वैसे क्या तुम उस बिलेज के डॉक्टर थे ना तो इसे जल्दी से इलाज करो रेंज वहां पर आता है और उससे देखती हो अपने में कहता है यह तो अतना ज्यादा गहरा इसा चोट नहीं है यह तो अभी ठीक को कृट करों टै और नीचे कर जाता है और जो आ जाता है और इसके कल ग्रता है और जो कहता ही दिखाए नहीं दिखते वह सो और ये जंग्ल में कुछ है। लगता है हमें यहाँ नहीं करना चाहिए. लगा बार में देखता है जहाँ पर एक डंक लगा वा था हूँ है। और अपने मन में कहता है एक जहरीला डंक आखिर ये किसने किया होगा ये बंदा इस डंक के वज़े से तुरंत ही मर गया तब ही पीछे से लुओ से आवाज देगी है और उससे कहती है एई रेन तुम क्या कर रहे हो चली मैंने जो का वो करो तो ये सुनते में रेन कहता है ठी कॉड़ी जा गर्म होते है और अपस में कहते है आगे बंदा कि क्या तक लीफे इतना भुखवास क्यों कर रहा है तो दूसरा बंदा कहता है ये बंदा यो तो सच पया पागल है इंग उनमेंसे एक बंदा कहता है अभी तो सड़ी चल लई है लेकिन अच्छानक हम लोग ज शेयर करने हैं और सब्सक्राइब करना मत भून ला मिल से एकली वीडियो में तब तक ये बाई बाई